वेलफेयर सोसाइटी में आपके सामने Gujrat Mahila Kalyan Trust से मधु दीदी चौहान आई हुई हैं और उन्होंने काफ़ी सुना था कि AWNEE WELFARE SOCIETY निःशुल्क पौधारोपण और वृक्षारोपण करती है, सीड बॉल्स और plants के छोटे मोटे plants के माध्यम से। तो आज उन्होंने एक लेटर दिया AWNEE WELFARE SOCIETY से। आप अपना परिचय दीजिए, किस तरीके से काम करते हो, कैसे आपको AWNEE WELFARE SOCIETY की जानकारी मिली?
मुझे एक भैया ने बताया था, मैं राजानंद संस्थान से जुड़ी हूँ, वहाँ की मैं मास्टर ट्रेनर हूँ और आनंद सहयोगी भी हूँ।
जी। जी। हम्म।
और मैं बचपन से सेवा भाव कार्यक्रम करती हूँ, समाज सेवा करती हूँ। मैंने कुंभ के दो कुंभ में मैंने भंडारे वगैरह जन सहयोग के माध्यम से किया।
हम्म। बैठ जाइए आप। हाँ हाँ।
और मैंने सर्वजातीय सामूहिक विवाह कार्यक्रम करवाया इकतीस जोड़ों का, जिसमें मोमेडियन जाति भी हमारे शामिल थी और गायत्री पद्धति के समय पे।
हम्म। जी। हम्म।
और इस तरह से मैं सोशल वर्क करती आ रही हूँ, भंडारे वगैरह, गौशालाओं की सेवा, गौशाला की सेवा का मुझे बहुत ज़्यादा लगाव है और प्राकृतिक माँ से मुझे बहुत ज़्यादा प्यार है, इसके लिए मैं कार्य करती हाँ।
हम्म। जी जी। तो एक पेड़ माँ के नाम, प्रकृति माँ के नाम एक पेड़ जैसा आपने किया है, ठीक है। आपको आ, पेड़ों की निरंतर सेवा AWNEE WELFARE SOCIETY अपनी तरफ से जितनी ज़्यादा से ज़्यादा होगा करेगी और सीड बॉल्स भी देंगे। सीड बॉल्स के माध्यम से आप वृक्षारोपण कर सकते हैं। तो AWNEE WELFARE SOCIETY की जानकारी आपको कैसे प्राप्त हुई?
सर मेरे को भैया के थ्रू प्राप्त हुई, उन्होंने मेरे को बताया और मेरे को यहाँ का एड्रेस दिया था उन्होंने कि आप उनसे ज़रूर संपर्क करिए, वो आपकी बिल्कुल दीदी आप इतने परेशान हो रहे दो महीने से, बाकी वहाँ पे आप अवनी सोसाइटी के पास में जाइए, वो आपकी पूर्ण पूर्ण मदद करेंगे और साथ समाधान भी देंगे।
भैया के थ्रू प्राप्त हुई। जी। हाँ, पूर्ण मदद भी करेंगे और आपको समाधान भी देंगे कि कैसे आप ये सारे जी जो जो इतने सारे वृक्ष आप देख रहे हैं, पेड़ देख रहे हैं, इसमें है, अगर उस साइड से आप देखेंगे तो बेल के हैं, Gulmohar के हैं, है ना, सीताफल के हैं, इमली के हैं, आम के हैं, अमरूद के हैं, पीपल के हैं, बरगद के हैं, और ये देखिए ये है बादाम का, ये है करेला का,
जी जी। जी। हाँ हाँ। जी।
ये भी है क्या?
और सभी मतलब आप जि, जितने देख रहे हैं जामुन के काफ़ी है।
भी बहुत बड़ा है। ये निकाल सकते हैं तो बहुत बढ़िया है।
तो हम ये आपको निःशुल्क देंगे और हम चाहेंगे कि आप जैसा कार्य कर रहे हैं इस पुनीत कार्य में AWNEE WELFARE SOCIETY संस्था आपके साथ जुड़े और आपके साथ बढ़े और आपके नेक कार्य को हम आगे बढ़ा सके। अब हम जानना चाहेंगे कि आज आप कौन-कौन से पौधे गुजराती महिला आ,
कल्याण ट्रस्ट।
कल्याण ट्रस्ट।
है ना कल्याण ट्रस्ट को कौन-कौन से पौधे दे रहे हैं, क्या नाम है पौधे के, नाम बताइए। जी।
जैसे आम है, मूंगा है, बांस है, Gulmohar है, बरगद है,
जी। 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 हाँ जी। जी।
पीपल पीपल है।
और क्या है सर? पीपल, पीपल है,
ये आप क्या लेके आए हैं?
जामुन है।
जी, जामुन भी है, जामुन जम्बू द्वीप है, ठीक है।
जाम है, पीपल।
ये आप क्या लेके आए अभी?
ये बस।
अच्छा, तो इसका क्या उद्देश्य है देने का बांस का?
ये boss is oxygen supplier.
Okay okay, so that's great. बांस ऑक्सीजन सप्लायर है। और Gulmohar के पेड़ हम ज़्यादा से ज़्यादा क्यों बनाते हैं, आपको पता है इसका कारण? क्योंकि Gulmohar में फल नहीं आते, तो कहीं अगर हम लगाते हैं तो कोई पत्थर नहीं मारेगा, तो जिससे कोई डैमेज नहीं होगा, और छाया बहुत देता है और पशु पक्षी का संरक्षण देता है, और साथ में Gulmohar का पेड़ रोजगार भी देता है।
फल नहीं आते।
इनका गौशाला भी है।
वैसे गौशाला भी है। और आप, आपको पता जी ओके,
गौशाला है, महामृत्युंजय गौशाला है मुगलिया छाप में, और हम लोग वहाँ पे औषधि plantation करना चाहते हैं ताकि आप हमको मार्गदर्शित करिए। हम अवनी ट्रस्ट के माध्यम से हम चाहते हैं कि हमारा सहयोग करें।
अवनी ट्रस्ट वृक्षारोपण जो करता है, क्योंकि वृक्ष जो होते हैं फूड शेल्टर क्लोथ देते हैं, साथ में मेडिसिन्स देते हैं और पशु पक्षी के संरक्षण देते हैं, और सबसे बड़ी बात ये आज के समय में रोजगार देते हैं। अगर हमने पांच आम के पेड़ भी लगा दिए ना, तो आप एक व्यक्ति के रोजगार का साधन हो जाता है। जामुन का पेड़ इतना जामुन देता है कि रोजगार का साधन हो जाता है। और सब कुछ प्रकृति ने हमें निःशुल्क दिया है और सही समय है वृक्षारोपण का। मानसून ऑन है, मानसून चालू है, तो आप हमारी नर्सरी के, हाँ,
सर अपन प्रकृति को मात्र प्रकृति को मात्र अपन पचास किलो गेहूं अगर खेत में डालते हैं, वो आपको बारह से पंद्रह क्विंटल के लगभग गेहूं इतना देती है।
वाह वाह वाह,
प्रकृति अपने को कितना देती है, अद्भुत अनंत देती है, लेकिन अपन उसको सोचते नहीं, जानते नहीं।
जी
इसलिए मैं प्रकृति के सानिध्य में रह के बहुत ज़्यादा काम करना चाहती हूँ और आगे बढ़ना चाहती हूँ।
जी। अब मैं आपको बता दूं, ये प्रयोगशाला है, छोटी सी प्रयोगशाला है, ये निरंतर कार्यरत प्रयोगशाला है।
सभी लोगों को जोड़ना
हम यहाँ इसमें तुरंत पौधे लगाते हैं और तुरंत, हाँ,
हमसे मैम और सर से बहुत प्रेरणा मिली कि अब हम और ज़्यादा जो मेहनत करें वो हम उसको डबल करें।
आप, आप YouTube के माध्यम से किस तरीके से हम सीड बॉल्स बनाते हैं, हम जन जागृति अभियान चालू करना चाहते हैं। हमने तो कसम एक करोड़ की खाई है, लेकिन हमसे ज़्यादा लोग जुड़ेंगे तो हम सौ करोड़ हज़ार करोड़ भी पहुंच जाएंगे। और सबसे बड़ी बात यह है कि किसी को भी जो इस वीडियो के माध्यम से देख रहे हैं, आपके नेक कार्य को देख रहे हैं, तो seven five double six one two nine zero three six Avni welfare society से संपर्क कर सकते हैं। एड्रेस पता है बी पाँच छः JC Chandrasekharan ji, comfort enclave, Rohit Nagar, extol college के सामने, भोपाल। और ये देखिए, अभी आपको इतने पौधे लेके आए हैं और ये पौधे आपको समर्पित करेंगे। तो अब आप पौधे आ, हाँ, एक बार आपस में लीजिए, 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 आप, आप दीजिए, हाथों हाथ पौधे दीजिए। आप भी खड़े हो जाइए उस साइड सामने जी। ये, ये देखिए जी, कौन सा है?
बरगद है, बरगद
बरगद का। सबसे मतलब मैं पेड़ों में सबसे ज़्यादा प्यार बरगद के पेड़ से करता हूँ। कारण ये है कि बरगद का पेड़ जहाँ आता तो पूरे, पूरे तीन चार सौ साल रहता, पूरे एरिया को हरित कर देता, हजारों साल रहता है।
सालों रहता है वो, नहीं हजारों साल रहता है।
और हमारे, मेरे ख्याल से मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के जो लोगो है उसमें बरगद का पेड़ ही बना हुआ है।
सर और बरगद पेड़ की एक खासियत ये है कि वो अपनी जड़ें फैला के बहुत सारे गोट बनाता
<laughs>
हाँ।
और आप आप देखिए ना कितने सारे पशु पक्षी का संरक्षण हो जाता है।
फैलता चला जाता है। वही सबसे बहुत सबसे
तो इसी तरीके से आप इस नेक कार्य को करते रहिए और हमारी निःशुल्क गौशाला ये, ये प्रयोगशाला चलती रहे और हम एक करोड़ वृक्षारोपण के लिए आप सभी के आशीर्वाद से और आप सभी के सानिध्य और सहयोग से बढ़ते रहें। और कोई संदेश देना चाहेंगे अवनी वेलफेयर सोसाइटी के लिए?
सर मैं यही कहना मैं सर और आज गुरु पूर्णिमा
आज गुरु पूर्णिमा है तो सभी गुरुओं को कोटि कोटि प्रणाम। <laughs> और
आज गुरु पूर्णिमा के अवसर पर मैं सभी का अवनी सोसाइटी का मैं धन्यवाद करना चाहती हूँ सर मैडम और आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहती हूँ कि आप इतना अच्छा नेक कार्य कर रहे हैं और हम भी आपके साथ में जुड़े हुए हैं अपन सब साथ में मिल के कार्य करेंगे तो वाकई में प्रकृति खुश हो रही जैसे अभी बादल बरस रहे हैं ये अपने को आशीर्वाद दे रहे हैं उनके रूप में बरस करके तो इसी तरह से अपन भी कार्य करते रहें निःशुल्क।
जी जी। जी जी। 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 जी जी। जी। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks a lot Avni welfare society की प्रयोगशाला और में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।